हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं बताऊंगा LLB six semester का question paper है कानपुर यूनिवर्सिटी का international orgnization। इसमें दोस्तों सेक्शन ए बी सी तीन सेक्शन आएंगे, तीन घंटे का समय होगा, टोटल नंबर होंगे सौ नंबर का क्वेश्चन होगा। तो सबसे पहले सेक्शन ए स्टार्ट होता है, चार अंक का क्वेश्चन होगा, दस प्रश्न दिए होंगे। तो सबसे पहले प्रश्न है शॉर्ट टाइप आंसर क्वेश्चन का, अंतर्राष्ट्रीय संगठन की संकल्पना की और प्रकृति की व्याख्या कीजिए। अगला क्वेश्चन है संगठित शांति आंदोलन की व्याख्या कीजिए। राष्ट्र संघ की असफलता पर टिप्पणी लिखिए। इसके बारे में आपको लिखना है, सब शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है। इसके बाद आपका स्टार्ट होता है अगला क्वेश्चन, राष्ट्र संघ के प्रमुख अंगों को बताइए। अगला क्वेश्चन है राष्ट्र संघ की प्रसंविदा और संयुक्त राष्ट्र चार्टर में क्या अंतर है। अगला क्वेश्चन है संयुक्त राष्ट्र संघ की उत्पत्ति के कारण बताइए। ये सब शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है जी नंबर क्वेश्चन, इसमें है संयुक्त राष्ट्र संघ की उपलब्धियों पर टिप्पणी कीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है संयुक्त राष्ट्र की सदस्यता हेतु क्या शर्तें हैं, इसके बारे में लिखना है आपको। अगला क्वेश्चन है आई नंबर, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के गठन पर टिप्पणी कीजिए। इसके बाद अंतिम क्वेश्चन है शॉर्ट टाइप क्वेश्चन का जे नंबर, आर्थिक और सामाजिक परिषद पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। इसके बाद स्टार्ट होता है section B, long answer type question है। प्रत्येक क्वेश्चन पंद्रह अंकों का है, चार प्रश्न दिए होंगे जिसमें से आपको केवल दो प्रश्न के उत्तर देने हैं सेक्शन बी में। तो सबसे पहले शॉर्ट लॉन्ग आंसर टाइप का क्वेश्चन है। इसमें पहला क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की मानव के विकास में क्या भूमिका रही है। इसके बाद अगला लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है राष्ट्र संघ के समान प्रावधानों की व्याख्या कीजिए। राष्ट्र संघ की असफलता के मुख्य कारण बताइए। इसमें आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है तो केवल दो प्रश्न अटेम्प्ट करने। इसके बाद अगला क्वेश्चन है संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्यों एवं मुख्य सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। अगला नंबर क्वेश्चन है सेक्शन बी का, संयुक्त राष्ट्र संघ की विधिक क्षमता की व्याख्या कीजिए, इसके बारे में आपको लिखना है। उसके बाद आपका स्टार्ट होता है section C. Section C long answer type question है। प्रत्येक क्वेश्चन पंद्रह अंक का है। चार प्रश्न दिए होंगे जिसमें से आपको दो प्रश्न करना करना है। तो पहला प्रश्न है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन का, संयुक्त राष्ट्र संघ के विशेषाधिकार और उन्मुक्तियों का वर्णन कीजिए। तो ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा के कार्य एवं शक्तियों का वर्णन कीजिए। इसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर पर पुनर्विचार एवं पुनर्विलोकन के क्या प्रावधान है, व्याख्या कीजिए। इसके बाद अंतिम और लास्ट क्वेश्चन है लॉन्ग का, क्षेत्रीय संगठनों से आप क्या समझते हैं, क्षेत्रीय संगठनों के क्या लाभ हैं, विवेचना कीजिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिससे कि आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। धन्यवाद।